नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। तो दोस्तों, EXAMACHIEVEMENT की ये वाली वीडियो होने वाली है class12 के PAINTING subject के स्टूडेंट्स के लिए। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे उनका चैप्टर नंबर 9 जो है भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का विकास, जो कि 3 चरणों में हुआ था। ऊपर जो आप 3 झंडों को देख रहे हैं जिसमें बीच वाला तिरंगा है और इसी के 2 पहले चरण यहाँ पर आपको दिखने मिल रहे हैं और इसी के विकास को, इसी के तिरंगे के क्रम के विकास को हम पढ़ेंगे अपनी इस वीडियो में। बने रहें EXAMACHIEVEMENT के साथ। तो राष्ट्रीय ध्वज का विकास 3 चरणों में हुआ था और पहला जो, अ, स्टार्टिंग पॉइंट थी हमारे, अ, राष्ट्रीय ध्वज की, जब हमने हमारे राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम देखा था तो वो था 1906 और उसके बाद उसके अंदर कुछ बदलाव हुए 1921 में। और अंतिम, अ, जो तिरंगा हम देखते हैं, जो हमारा, अ, तिरंगा है, हमारे राष्ट्र की पहचान है, हमारा नेशनल फ्लैग है, वो हमको मिल गया था 1947 में। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमारे राष्ट्रीय ध्वज का नाम क्या है। तो हमारे राष्ट्रीय ध्वज का नाम है तिरंगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर 3 कलर हैं। ध्वज का आकार, अगर हम हमारे झंडे के अनुपात की बात करें तो हमारे झंडे का अनुपात है 3:2। इस अनुपात को मैं आपको समझाना चाहूँगी। इसके अंदर लंबाई होगी आपकी 3 और चौड़ाई होगी 2, अगर वो मीटर में है तो, और अगर वो सेंटीमीटर में है तो 3 सेंटीमीटर और 2 मीटर। इसका मतलब ये नहीं है कि 6 सेंटीमीटर और 4 मीटर का झंडा नहीं बनेगा। हमारा तिरंगे का रेशियो यहाँ पे दिया गया है और रेशियो क्या होता है, जब हम, अ, छोटी क्लास में 6 सेवन्थ एट्थ नाइन्थ टेंथ में हम पढ़ते थे ना, सरलतम रूप में, अ, अ, क-, अ, मतलब चेंज करो, कोई हमको भिन्न दे दी होती थी और उसको बोला जाता था सरलतम रूप निकालो। तो मतलब जब उसको बिल्कुल काट के सबसे छोटा डिजिट बन जाता था तो उसको बोल दिया जाता है अनुपात। तो ये हमारा 3 मीटर हो सकता है, दो तीन मीटर लंबाई और 2 मीटर चौड़ाई हो सकती है। ये हमारी 6 मीटर लंबाई और 4 मीटर चौड़ाई हो सकती है। ये हमारी 9 मीटर लंबाई और 6 मीटर चौड़ाई हो सकती है। ये 300 किलोमीटर से, अ, लंबाई और 200 किलोमीटर चौड़ाई हो सकती है, मतलब रेशियो इतना होगा। मेरे को लगता है आपको समझ आ गया होगा। अ, नेक्स्ट है हमारा रंग संयोजन। तो रंग संयोजन पे तो अब तक आपने लगभग, अ, कितनी बार ही इस चीज़ को पढ़ा होगा और आपने देखा होगा, झंडा लहराया होगा, अपने स्कूल में लेकर गए होंगे जो हमारे, अ, राष्ट्र के त्यौहार हैं 15 अगस्त और 26 जनवरी पर। तो सबसे ऊपर उसमें केसरिया रंग होता है, मध्य में सफ़ेद रंग होता है और सबसे नीचे हरे रंग की पट्टी होती है और बीच में 24 तीलियों से बना हुआ एक चक्र होता है जो कि सारनाथ चक्र यानी कि अशोक चक्र से लिया गया है और ये कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश सारनाथ में स्थित है। और इसमें बनी हुई ये जो 24 तीलियां हैं ये हमारे दिन के 24 घंटों को दिखाती हैं।
नारंगी रंग किसका प्रतीक है? वीरता का। और हरा रंग किसका प्रतीक है? प्रचार का, प्रसार का, उर्वरता का, ठीक है, खुशहाली का। और सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है, जैसा कि आप हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं। तो इसके बारे में अगर हम देखें तो वही चीज़ यहाँ पर बताई हुई है आपको कि केसरिया रंग मध्य में सफ़ेद, नीचे हरा रंग है। चौबीस तीलियां हैं जो कि गहरे नीले रंग से बनी हुई हैं। धर्मचक्र अशोक चक्र से लिया गया है, सारनाथ स्तंभ से शीर्ष लिया गया है और सारनाथ हमारा उत्तर प्रदेश में है। राष्ट्रीय ध्वज में प्रयुक्त सभी रंगीन पट्टियों का चक्र एक प्रतीकात्मक अर्थ देता है। केसरिया रंग हमको क्या बता रहा होता है? साहस, बलिदान। सफ़ेद रंग सच्चाई, शांति। हरा रंग समृद्धि, खुशहाली। और दिन के 24 घंटों को दिखाती है हमें जो 24 तिलियां दी गई हैं उस चक्र पर। और ये चक्र लिया गया है धर्मचक्र अशोक चक्र से। अब बात कर लेते हैं कि ध्वज के इस रूप से हम मतलब एक तिरंगे के तौर पे या हमारे राष्ट्र के ध्वज के तौर पे हम क्या दिखाना चाहते हैं। तो हम हमारे लोगों की भावना यानी भारतवासियों की भावना, राजनीतिक आकांक्षा, सामाजिक आकांक्षा व स्वतंत्रता के लिए जो संघर्ष हुआ था, जो आंदोलनकारियों ने अपने जीवन की आहुति दी थी, इस चीज़ का आ, को प्रेजेंट करता है हमारा तिरंगा। और इस तिरंगे को हमने कब प्राप्त किया था? तो भारतीय संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत के राष्ट्रीय ध्वज के रूप में इसको स्वीकृति दे दी थी। और सबसे पहले 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसको लाल किले पर फहरा दिया गया था। लाल किला कहाँ पर है? दिल्ली में, आप सभी को पता है। तो दोस्तों ये है हमारा जो तिरंगा है आज वाला, उसका इतिहास, उसके जो क्षैतिज तीन रंगों की पट्टियां हैं उनका अर्थ, उसके चक्र का अर्थ, उसका साइज और उसको तिरंगा उसको एक्सेप्ट कब किया भारत के राष्ट्रीय ध्वज के रूप में, तो वो है 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। और कब पहली बार लहराया गया? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। ठीक है, अब इस तिरंगे से पहले हमारे पास कौन सा राष्ट्रीय ध्वज था जब हमारा देश आज़ाद नहीं था और जब हमारे क्रांतिकारी आंदोलनकारी और हमारी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जो हमारी राजनीतिक पार्टी थी, एकमात्र राजनीतिक पार्टी थी, वो किस ध्वज को प्रयोग में लाती थी? तो देख लेते हैं, बीसवीं शताब्दी के आरंभ में स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रवादी आंदोलन तेज होने लगे थे। कब? बीसवीं शताब्दी के आरंभ में। देखिए दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन में सबसे पहले एक विद्रोह हुआ था हमारे यहाँ पर, जो जिसका आ, स, आ, बहुत सारे व्यापारी वर्ग के लोग भी उसमें शामिल थे, गरीब किसान भी उसमें शामिल थे, राजा महाराजा, नवाब, सभी जमींदार, सभी लोग उसमें शामिल थे, लेकिन वो सफल नहीं हो पाया। और उसके सफल ना होने के पीछे क्या कारण था कि जितने भी लोग उसके अंदर शामिल हुए स्वतंत्रता में, उन सब की अपनी अपनी मांगें थीं और वो अपनी अपनी मांगों को लेकर के उनकी पूर्ति चाहते थे। उन सब का ये नहीं था कि हम सबको मिलके स्वतंत्र होना है। तो वो उस विद्रोह के विफल होने का कहीं ना कहीं एक कारण था। तो वो टाइम जब निकल जाता है तो लगभग ये अठारह सौ सत्तावन की बात है और इसके लगभग पचास साल के बाद, पचास से साठ सालों के बाद, यानी कि बीसवीं शताब्दी में स्वतंत्रता के लिए आंदोलन फिर से होने लगे और तीव्र गति से होने लगे। और अब हम उसी समय की यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्या हुआ कि 1905 में बंगाल विभाजन किया ब्रिटिश सरकार ने और ये बंगाल विभाजन के पीछे उनकी एक ही मंशा थी, क्या करना, हिंदू मुस्लिम एकता को भंग करना। वो हिंदू मुस्लिम एकता को भंग करना चाहते थे। इस कारण से उन्होंने 1905 में बंगाल का विभाजन किया। लेकिन इसका परिणाम क्या हुआ? इसका परिणाम ये हुआ कि पूरे बंगाल में तथा पूरे भारत में क्रांतिकारी आंदोलन जो थे वो तेज हो गए, जिसके चलते 7 अगस्त 1906 को कांग्रेस की सभा का आयोजन किया गया। कब किया गया दोस्तों? इस तारीख को याद रख लो आप। 7 अगस्त 1906 को कांग्रेस की सभा का आयोजन किया गया। यहीं पर भारतीय लोगों की भावनाओं को व्यक्त करता हुआ एक ध्वज, जिसको पहला राष्ट्रीय ध्वज कहा जाता है, फहराया गया। और इस ध्वज की क्या खासियत थी कि इसमें हरे, पीले व लाल रंग की तीन क्षैतिज पट्टियां थीं। हम एक बार इस ध्वज को देख लेते हैं। तो ये था वो ध्वज जो सबसे पहले कब 1906 में हमारे राष्ट्रीय ध्वज के रूप में आया। और इसके अंदर क्या है, तीन क्षैतिज पट्टियां हैं, हरी, पीली और लाल। हरी पट्टी पर आठ कमल की कली या फिर कमल के अध खिले फूल बने हुए हैं और पीली पट्टी जो कि बीच में है वहाँ पर नेवी ब्लू कलर से वंदे मातरम लिखा हुआ है। और नीचे जो लाल पट्टी है उस पर दाईं तरफ चंद्रमा और बाईं तरफ सूरज सफ़ेद रंग से बनाए गए हैं। ये हमारा सबसे पहला राष्ट्रीय ध्वज था। और जो दूसरा राष्ट्रीय ध्वज था वो 1921 में फहराया गया। कहाँ पर फहराया गया? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में, ठीक है, आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में जो अधिवेशन हुआ वहाँ पर इस झंडे को फहराया गया। और इस झंडे को स्वीकृति किसने दी, बनाया किसने? तो बनाया था पिंगली वेंकैया ने और इसको स्वीकृति दी थी मोहनदास करमचंद गांधी जी ने।
इस, ये झंडा कैसा था? तो ये झंडे की फ़ोटो मैं आपको दिखाती हूँ। ये झंडा था इस तरह का। इसके अंदर भी हमारी तीन क्षैतिज पट्टियां हैं। वाइट वाली सबसे ऊपर है, ग्रीन वाली नीचे बीच में और सबसे नीचे लाल रंग की पट्टी है। और जो ग्रीन रंग की पट्टी है उसके ऊपर नेवी ब्लू कलर से चरखा बनाया गया है। और ये जो चरखा है वो इस तरह से बनाया गया है कि इसका थोड़ा सा भाग ऊपर सफ़ेद पट्टी पर और थोड़ा सा भाग नीचे लाल रंग की पट्टी पर जाता है। चरखा दिखाने का यहाँ पे जो कारण था वो ये था कि चरखे को भारतीय उन्नति का प्रतीक यहाँ पर माना गया था। क्यों? क्योंकि स्वदेशी अपनाओ जैसे आंदोलन से जुड़े हुए थे महात्मा गांधी जी और उस वक्त लगभग पूरा का पूरा हिंदुस्तान भी, जिसके कारण क्या था कि हम लोग खादी को स्वीकार कर रहे थे, खादी को अपना रहे थे और विदेशी कपड़ों को त्याग रहे थे। और उस चीज़ के लिए क्या था, जो लघु उद्योग थे या जो छोटे कार्मिक थे उनको प्रोत्साहन देने के लिए गांधी जी ने चरखे का उपयोग किया और सूत काटना शुरू किया। घर घर में चरखा उन दिनों आ गया था और इसी चीज़ को यहाँ पर इस झंडे में दिखाया गया है। तो ये था हमारा दूसरा झंडा जो आया कहाँ, 1921 की कांग्रेस अधिवेशन में, और ये कहाँ पर था, आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में। तो दोस्तों ये था हमारा दूसरा झंडा। तो और उसके बाद तीसरा झंडा हमारा कब आया, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को उसको स्वीकृति प्रदान कर दी गई, तिरंगे को स्वीकृति प्रदान कर दी गई। और उसके बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को उसको दिल्ली के लाल किले पर फहरा दिया गया स्वतंत्रता, भारत के प्रथम स्वतंत्रता दिवस पर। तो दोस्तों ये थे हमारे तीनों झंडे, पहला जिसको हम देखते हैं 1906 में, और दूसरा जिसको हम देखते हैं 1921 में, और तीसरा तिरंगा जिसको हम देख रहे हैं 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अभी तक। तो आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ आया होगा, और इसी तरह की और वीडियोस को आप देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगी है तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।